Hello class ninth students, lines and angles के फर्स्ट एक्सरसाइज के थर्ड क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में कह रहा है कि इन फिगर 6.15 मतलब इस वाले फिगर में पी क्यू आर जो है वो पी आर क्यू के इक्वल है, मतलब ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के इक्वल है। क्वेश्चन में क्या बोला है, पी क्यू आर मतलब पी क्यू आर मतलब ये वाला एंगल इक्वल है पी आर क्यू के, मतलब पी आर क्यू के इस वाले एंगल के। प्रूफ क्या करना है, पी क्यू एस जो होगा वो पी आर टी के इक्वल होगा। पी क्यू एस मतलब हमें प्रूफ करना है कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है पी आर टी मतलब इस वाले एंगल के इक्वल होगा। हमें क्या प्रूफ करना है, ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के इक्वल है, ये हमें प्रूफ करना है। हमें दिया क्या है कि ये वाला जो एंगल है वो इस वाले एंगल के इक्वल है, ये हमें दिया हुआ है, इसी का फ़ायदा उठाएंगे। ठीक है, ध्यान से देखिएगा कैसे। अगर मैं इस एंगल को एक्स मान लूँ तो ये वाला एंगल एक्स हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं इस वाले एंगल को एक्स मान लूँ तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। तो मैं लिखूँगा, मैं लिखूँगा let, let angle P Q R equals to X. ठीक है, तो इसका मतलब फिर पी आर क्यू भी क्या हो जाएगा, वो भी एक्स हो जाएगा। ठीक है, अगर पी क्यू आर ये वाला एंगल जो है वो एक्स है तो पी आर क्यू मतलब ये वाला एंगल भी एक्स हो जाएगा। उसी बात को मैंने यहाँ पे लिखा है। ठीक है, अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ पी क्यू एस का वैल्यू, पी क्यू एस का वैल्यू क्या होगा बताइए। मैं आपसे पूछ रहा हूँ ये वाला एंगल कितना होगा। आपको एक थ्योरम पढ़ाया गया होगा स्कूल में, मान लीजिए एक स्ट्रेट लाइन है, ये एंगल मान लीजिए अगर एक्स है तो इसके बगल वाला जो एंगल होता है वन एटी माइनस एक्स होता है, बशर्ते ये नीचे वाली लाइन जो है वो स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए। ठीक है, अगर ये नीचे वाली जो लाइन है वो स्ट्रेट लाइन है, अगर ये नीचे वाली जो लाइन है वो स्ट्रेट लाइन है, तो अगर ये वाला एंगल एक्स है तो बगल वाला एंगल वन एटी माइनस एक्स होता है। ये स्ट्रेट लाइन की प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, तो अगर ये वाला जो एंगल है वो एक्स है, अगर ये वाला जो एंगल एक्स है तो बगल वाला एंगल क्या हो जाएगा, वन एटी माइनस एक्स। ठीक है, तो यहाँ पे मैं बगल में एक एंगल बना के लिख सकता हूँ, ये क्या हो जाएगा वन एटी माइनस एक्स। उसी प्रकार, उसी प्रकार ये वाला एंगल भी तो एक्स है, तो बगल वाला एंगल कितना हो जाएगा वन एटी माइनस एक्स। बगल वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल हो जाएगा one eighty minus x. Clear है, तो ये वाला एंगल भी वन एटी माइनस एक्स है और ये वाला भी एंगल वन एटी माइनस एक्स है। इस एंगल का नाम क्या है, पी क्यू एस। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या कि एंगल पी क्यू एस जो होगा वो वन एटी माइनस एक्स के इक्वल हो जाएगा। बताइए, पी क्यू एस मतलब ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है वन एटी माइनस एक्स के इक्वल हो जाएगा। तो वही तो मैंने लिखा है पी क्यू एस बराबर one eighty minus x. Similarly P R T मतलब ये वाला एंगल, ये भी तो वन एटी माइनस एक्स के इक्वल है। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि एंगल पी आर टी जो है वो वन एटी माइनस एक्स के इक्वल हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं पी क्यू एस भी वन एटी माइनस एक्स के इक्वल है, पी आर टी भी वन एटी माइनस एक्स के इक्वल है, मतलब ये और ये आपस में इक्वल है। इसकी भी यही वैल्यू है, इसकी भी तो यही वैल्यू है, मतलब ये और ये आपस में क्या है, इक्वल है। तो यहाँ से मैं लिखूंगा this implies angle P Q S is equals to angle P R T. इसका मतलब क्या होगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, तो वही मैंने लिख दिया। और यही तो प्रूफ करना था, ध्यान से देखिए, यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ हो गया। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आया है तो लाइक करिएगा वीडियो को, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, और कमेंट बॉक्स में बताइएगा अपना नाम। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।